फानली हिउंडाई वर्ना की 6 जेनरेशन इंडिया में लॉंच हो चुकी है अब जेनरेशन चेंज हुआ है मतलब गाड़ी में आपको नए लुक्स मिलेंगे फ्रेस इंटीरियर मिलेगा कुछ नए फीचर्स मिलेंगे और इंजन ऑप्सन में भी चेंजिस किये गया हैं तो च क्योंकि ये गाड़ी हमेशा से इंडिया में पॉपुलर रही है अपने लुक्स और प्रफॉर्मेंस के वज़ा से ही तो न्यू वर्ना दिखने में एज आलवेज फैंटास्टिक लग रही है और हाइटेक वाली फिल आ रही है कनेक्टेड डियारेल्स के वज़ा से तो गा बोडी पे आपको काफी सारे सार्प लाइन्स दिखेंगे इसके वाज़े से गाड़ी में अस्पॉर्टी फील आता है और विम्स आपको बोडी कलर ओफर किये गया है और आर्सिक्स्टिन डायमंड कट अलॉइविल्स ओफर किया गया है और इस गाड़ी का मोस्ट आई इसके वाज़ा से बंपर काफी अट्रैक्टिव लग रहा है यह तो एक्स्टीर हो गया इंटीर की अगर बात करें तो आपको गाड़ी में फ्रेस कैविन मिलता है और इसका इंटीर आपको दो कलर ओप्शन में ओफर किया गया है फर्स्ट ब्लैकेंड वेस्ट डूल टोन म और बाकी की चीज़ें हम बात में देखेंगे पहले हम बात कर लेते हैं इंजन अन परफॉर्मेंस के वारे में न्यू बर्ना में अब आपको दो इंजन ओफर किया गया है फर्स्ट 1.5 लिटर MPI पिट्रॉल इंजन जो की मैक्सिमम 115BHP का पावर जनरेट करेगा और टॉक जनरेट करेगा 143.8 एनम का मैक्सिमम यह पावर्स इस गाड़ी के लिए सफीसियंट हैं और कंपनी इसके साथ ट्रांसमिशन ओफर करेगी सिक्स स्क्विड मीनुवल ट्रांसमिशन और आई भी टी और सेकंड इंजन होने वाला है 1.5 लिटर टर्वो जीडियाई करती है यह तो तभी पता चलेगा जब गाड़ी रोट्स पे दिखेगी और टर्वो एंजन के साथ कंपनी ओफर करेगी सिक्स स्पीड मीनुवल ट्रांसमिशन और सेवन स्पीड डी सीटी अब बात करते हैं इस गाड़ी के हाइलाइट फीचर्स के वारे में तो इस 25-inch touchscreen infotainment system with android auto and apple carplay और infotainment से ही connected है instrument cluster Hyundai Blue Link connected car technology, 8 speaker boss sound system, a steering wheel with controls, ventilated front seats with heat and cool feature, paddle shifter, a smart electronic sunroof, power driver seat, push start button, a smart trunk, all power windows, wireless phone charger, automatic AC, tilt and telescopic steering wheel और इसके अलावा गाड़ी में और भी कई सारे features offer किये गया हैं और highlighted safety features के बात करें तो six airbags, parking assist, electronic stability control, hill start assist, all four disc brakes only in turbo variant, electric parking brake सिर्फ टर्वो वेरियंट में, vehicle stability management, emergency stop signal, ISO fix child seat mount and इसके अलावा गाड़ी में और भी कई सारे safety features offer किये गए हैं पर गाड़ी का सबसे बड़ा highlight है ADAS level 2 क्योंकि इसमें आपको कई सारे advanced safety features offer किये गए हैं जो आपके driving experience को काफी easy बनाने वाला है और इसके लिए आपको price pay करने पड़ेंगे base variant 10.90 लाक रूपिज से top model 17.38 लाक रूपिज तक तो overly गाड़ी आपको एक काफी अच्छा package offer करती है क्योंकि इस गाड़ी में आपको अच्छे looks मिल रहे हैं advanced features मिल रहे हैं बठा कुछ कम्या भी है जैसे कि अब इसमें diesel engine को discontinue कर दिया गया है और hybrid भी फिलाल इस गाड़ी में offer नहीं किया गया है तो ये रही 2023 Hyundai Verna आप क्या सोचते हैं इस गाड़ी के वारे में comment में जरूर लिखें और चैनल को subscribe कर सकते हैं ऐसे ही automovils related videos देखते रहने के लिए अब मिलते हैं next video में thank you so much for watching